Hello everyone, this is Priya Pawar. हमने जो छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट सर्विसेज है उसके लिए एज वेल एज बहुत सारे स्टेट्स में अलग अलग स्टेट्स में जो फॉरेस्ट सर्विसेज आई हैं उनके लिए एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन स्टार्ट की थी। पहला सब्जेक्ट हमने स्टार्ट किया था वो था chemistry, और इसमें हम अकॉर्डिंग टू syllabus देख रहे हैं। और पहला टॉपिक हम जो देख रहे हैं वो है रासायनिक अभिक्रिया की दर। इसमें हम अभी तक देख चुके हैं कि पदार्थ क्या होता है और पदार्थों में परिवर्तन कैसे कैसे होते हैं, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। साथ ही हमने रासायनिक अभिक्रिया की दर भी स्टार्ट कर दिया था। आज देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हमको हमारे एग्जामिनेशन में काम आएंगे। अगर आप ये लेक्चर सीरीज़ अच्छे से देखते हैं तो आपकी मेंस की प्रिपरेशन में भी बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि जो acf का syllabus है समहाउ वो सिमिलर है, सिमिलर नहीं कह सकते, ऑलमोस्ट सेम ही है। नाइन्टी परसेंट अगर आप देखें तो नाइन्टी परसेंट syllabus आपके मेंस के syllabus से मेन खाता है। तो आप अगर इसको अच्छे से पढ़ते हैं तो आपकी मेंस की भी तैयारी हो जाएगी। So let's get started. देखिए, पहले पहले जैसे मैंने कल बताया था आपको, ये जैसे ही रासायनिक अभिक्रिया की दर हम निकालते हैं तो उसको हम कहते हैं जो क्रियाफल है उसकी सांद्रता में परिवर्तन, जो कि नेगेटिव में होगा, या क्रियाफल, देखिए ये दोनों हैं क्रियाफल, क्रियाफल या प्रोडक्ट, इनकी सांद्रता में जो परिवर्तन आएगा वो क्या होगा, पॉजिटिव। सांद्रता में परिवर्तन एक यूनिट टाइम इंटरवल में या इकाई समय अंतराल में। वैसे ही क्रिया कारकों के सांद्रता में परिवर्तन इकाई समय अंतराल में। तो ऐसे करके हमने A plus B, A plus B equal to C plus D, ये वाले जो केमिकल रिएक्शन था उसके लिए हमने जो रासायनिक अभिक्रिया की दर है उसको निकाला था। अब जैसे जैसे समय बढ़ते जाएगा वैसे वैसे जो हमारे जितने भी क्रियाकारक हैं उनकी सांद्रता में कमी आती जाएगी और जितना भी क्रियाफल है उनकी सांद्रता बढ़ती जाएगी। कारण ये है कि जैसे जैसे क्रियाकारक ज़्यादा रहेंगे, जब क्रियाकारक ज़्यादा रहेंगे तो टक्करों की संख्या ज़्यादा रहेगी, तो उसके कारण से उनकी सांद्रता में धीरे धीरे कमी आती जाएगी टाइम के साथ में, और जैसे जैसे ही क्रियाफल बनते जाएगा क्रियाफल की सांद्रता बढ़ती जाएगी। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि टाइम के साथ में कैसे या समय के साथ में कैसे जो क्रियाकारक है उनकी सांद्रता में कमी आएगी, क्योंकि पहले जो रहेंगे क्रियाकारक बहुत अधिक मात्रा में रहेंगे, बाद में जैसे जैसे वो क्रिया करते जाएंगे वो क्रियाफल में बदलते जाएंगे और उन क्रियाकारकों की सांद्रता कम होगी और क्रियाफल की सांद्रता बढ़ती जाएगी। अगर हमको देखना है कि जो रासायनिक अभिक्रिया की दर होती है उसकी इकाई क्या है? तो जैसे हमको पता है कि जो सांद्रता होती है उसकी इकाई क्या होती है? मोल प्रति लीटर। और टाइम क्या होगा? सेकेंड में। इसलिए रासायनिक अभिक्रिया की दर की इकाई होगी मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड। और जैसे हम देखें कि जो रासायनिक अभिक्रिया की दर होती है वो कभी भी कांस्टेंट नहीं होती है, क्योंकि जैसे अगर आप देखेंगे शुरुआत में जो नंबर ऑफ क्रिया कारक होते हैं वो ज़्यादा होते हैं तो टक्करों की संख्या ज़्यादा होती है और वैसे ही समय के साथ में क्रिया कारकों की संख्या में कमी आती रहती है और उसके साथ ही रासायनिक अभिक्रिया की दर भी है वो कम होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि क्रिया कारक कभी भी एक समान नहीं रहता है। क्रिया कारकों के कारण से रासायनिक अभिक्रिया की दर वो बदलती रहती है, वो कभी भी एक समान नहीं रहती है। अब हमने देखा कि क्रिया का जो रासायनिक अभिक्रिया की दर है वो चेंज होती रहती है, वो परिवर्तित होती रहती है। इसलिए हम उनको लिख सकते हैं, ये डिफ्रेंसिएशन का साइन है, D A by D T, D B by D T, D C by D T या D D by D T. अगर हमको समय के साथ में जो क्रिया कारक है उसका अगर ग्राफ लेना है तो उसको हम कैसे लेंगे? इनिशियली जब समय ज़ीरो रहेगा, समय का जो मान है वो ज़ीरो है, तो उस समय जो क्रिया कारक है वो मैक्सिमम होंगे। देखिए यहाँ पर मैक्सिमम होंगे और समय के साथ में क्रिया कारकों की संख्या क्या होगी, कम होते जाएगी। तो एक ऐसा समय आएगा डी एक्स, तो ये क्या हो रहा है, परिवर्तित हो रहा है समय के साथ में, जो क्रिया कारकों की संख्या है वो समय के साथ में परिवर्तित हो सकती है। तो इसलिए हम देख रहे हैं जो रासायनिक अभिक्रिया की दर होगी हम क्या ले सकते हैं, D X by D T. ये है देखिए, ये एक्स, एक्स का पोर्शन है तो ये डी एक्स और ये वाला डी टी। इस तरीके से हम इसको ले सकते हैं ग्राफ को समय के साथ में। तो ये ग्राफ आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास हाइड्रोजन है और आप उसको क्रियाकारक की तरह ले रहे हैं, तो क्रियाकारक की तरह अगर आप उसको लेंगे तो क्या क्या लेंगे हम रासायनिक अभिक्रिया की दर, नेगेटिव या minus of D by D T of H two, मतलब ये जो बता रहे हैं ब्रैकेट तो ये बताता है सांद्रता, तो हाइड्रोजन की सांद्रता में परिवर्तन वो भी नेगेटिव साइन के साथ आप लेंगे, ठीक है। अगर आप आयोडीन ले रहे हैं, लेकिन वो कैसे ले रहे हैं, एस क्रियाफल, क्रियाफल की तरह अगर आप आयोडीन को आपको इसकी रासायनिक अभिक्रिया की दर बतानी है तो आप कैसे बताएंगे, ये पॉजिटिव रहेगा, है ना, पॉजिटिव रहेगा और क्रिया जो आयोडीन है उसकी सांद्रता में परिवर्तन सांद्रता में परिवर्तन इस तरीके से आप बताएंगे D I two by D T, ठीक है। तो ये ये एग्जाम्पल इसलिए था ताकि आप समझ पाएँ कि कभी भी अगर आपको क्रिया कारक के बारे में रासायनिक अभिक्रिया की दर निकालना है तो आप उसको किसमें लेंगे, माइनस में लेंगे। और वैसे ही अगर क्रियाफल के हिसाब से अगर आपको रासायनिक अभिक्रिया की दर निकालनी है तो आप उसको किसमें लेंगे, पॉजिटिव में लेंगे। अब देखते हैं क्रियाकारक और प्रोडक्ट दोनों के बीच का ग्राफ हम कैसे ले सकते हैं। देखिए, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था, जो क्रियाकारक होते हैं वो इनिशियली बहुत कम होते हैं, इनिशियली बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन अगर हम क्रियाफल की बात करें या प्रोडक्ट की बात करें तो जब समय ज़ीरो रहता है उस समय में प्रोडक्ट रहता है ज़ीरो, लेकिन समय के साथ साथ में क्रियाफल क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो हमने दो ग्राफ देख लिए, एक देख लिए क्रियाकारक और आ, समय का ग्राफ देख लिया, दूसरा देख लिया क्रियाफल और समय का ग्राफ।